नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो में। आज हम बात करेंगे Projection Of Solids की एक प्रॉब्लम के बारे में। इससे पहले भी हम कुछ प्रॉब्लम इसकी डिस्कस कर चुके हैं और जो कंडीशन हम ले रहे हैं वो क्या है, solids with axis perpendicular to horizontal plane, यानी कि उन सॉलिड की अभी बात कर रहे हैं जिनका axis perpendicular to horizontal plane होगा। तो चलिए यहाँ पर एक क्वेश्चन ले लेते हैं। यहाँ पर हमें प्रोजेक्शन को ड्रॉ करना है और कुछ स्टेटमेंट दी गई हैं तो वो देख लेते हैं। सबसे पहले हमें ड्रॉ करना है cylinder with 20 mm base diameter. एक Cylinder दिया गया है, 20 mm उसका बेस डायमीटर दिया गया है और 60 mm लॉन्ग दिया गया है, यानी कि जो एक्सिस है 60 mm लॉन्ग दिया गया है। दूसरा हमें ड्रॉ करना है एक कोन जिसका बेस डायमीटर सेम ही है 20 mm का, लेकिन लेंथ जो है इसकी 50 mm दी गई है हमें, यानी कि एक्सिस जो है 50 mm तक दिया गया है। और ये जो दोनों हैं इनका जो बेस है वो हॉरिजॉन्टल प्लेन पर रेस्ट कर रहा है, यानी कि उसके ऊपर पड़े हुए हैं ये। तो चलिए यहाँ पर पहले तो हम दो प्लेन ले लेते हैं। यहाँ पर हमने ले लिया एक वर्टिकल प्लेन और दूसरा ले लिया हॉरिजॉन्टल प्लेन। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं फर्स्ट केस की, यानी कि cylinder with 20 mm base diameter and 60 mm long. तो यहाँ पर एक Cylinder हम ले लेते हैं इस तरह का। तो यहाँ पर ये क्या है, ये जो डायमीटर है बेस डायमीटर, ये कितना है हमारे पास 20 mm का। तो ये 20 mm का बेस डायमीटर हो गया। ये हमने Cylinder बना लिया इस तरह से। दोनों ही ये जो एंड है 20 mm डायमीटर के होंगे, यानी कि 10 mm रेडियस के होंगे। और इनका जो एक्सिस है, यानी कि इसका सेंटर और इसका सेंटर जब इसको मिलाएंगे तो ये जो होगा हमारे पास इतनी हाइट इसकी होगी जो कि है 60 mm। तो ये दोनों चीज़ें हमें गिवन है। तो अब देखिए हम इसका फ्रंट व्यू और टॉप व्यू बनाएंगे। सबसे पहले हम कौन सा व्यू बनाएंगे, टॉप व्यू बनाएंगे। क्यों? क्योंकि जो परपेंडिकुलर एक्सिस है वो एचपी के है, यानी कि जब ऊपर से देखेंगे तो हमें इसकी ट्रू शेप एंड साइज दिखेगी, यानी कि एक सर्कल दिखेगा 20 mm का डायमीटर का। तो फ्रंट व्यू जो है इस तरफ से देखेंगे तो हमें वर्टिकल प्लेन पर वो मिलेगा। तो टॉप व्यू के अंदर हमें क्या मिला, सिर्फ एक सर्कल मिलेगा। फ्रंट व्यू में क्या मिलेगा, जब हम इसकी प्रोजेक्शंस यहाँ पर लेंगे, इस तरह से प्रोजेक्शन लेंगे, ऊपर से भी प्रोजेक्शन लेंगे, तो हमें एक रेक्टेंगल दिखेगा, क्योंकि इस तरफ से देखेंगे दूर से तो यहाँ पर एक रेक्टेंगल दिखेगा जिसकी चौड़ाई ये जो चीज़ होगी 20 की होगी और जिसकी हाइट जो होगी वो कितनी होगी, 60 mm की होगी। तो ये चीज़ हमें दिखेगी। तो चलिए यहाँ पर एक्स वाई लाइन ले लेते हैं। तो यहाँ पर एक्स वाई लाइन हमने ले ली, यहाँ पर लिख लेते हैं ये एक्स वाई लाइन है हमारे पास। अब देखिए जब टॉप व्यू बनाएंगे सबसे पहले तो वो 20 mm डायमीटर का एक सर्कल बना लेना है, यानी कि 10 mm की रेडियस के प्रकार खोलकर एक सर्कल बना लेना है। उसके बाद इसकी प्रोजेक्शन ऊपर की तरफ लेंगे, सेंटर से ले लेंगे और इन कॉर्नर से ले लेंगे। और यहाँ पर देखिए प्रोजेक्शन जब पड़ेगी तो रेफरेंस लाइन पर पड़ेगी और यहाँ पर जो है यहाँ से ऊपर हमें 60 हाइट पर ये जो है रेक्टेंगल बना लेनी है।
अब यहाँ पर आप इसकी नेमिंग भी कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पर आप नेमिंग कर देते हैं, जैसे ये कॉर्नर है, यहाँ पर इस तरह से इसको डिवाइड कर लीजिए चार हिस्सों में इस तरह से। तो ऐसे कह सकते हैं कि ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया। इसी तरह से ऊपर जो है इसको भी आप डिवाइड कर सकते हैं। इसको अलग नाम दे देते हैं कि ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, डी हो गया। अब जब टॉप व्यू देखेंगे आपको ए बी सी डी ऊपर से दिखेगा। तो यहाँ पर आप दे सकते हैं नाम, ये ए हो गया, उसके बाद ये जो हो गया ये बी हो गया, उसके बाद ये सी हो गया और ये जो हो गया डी हो गया। तो इस तरह से यहाँ पर आप सेंटर लाइन भी लगा सकते हैं, इस तरह से सेंटर लाइन लगा देते हैं। सेंटर लाइन हमने पढ़ी थी जो बेसिक के अंदर पढ़ा था कि इस तरह से होती है, एक बड़ी एक छोटी लाइन, एक बड़ी एक छोटी लाइन, एक बड़ी। जब इस तरह की हमें सर्कुलर चीज़ दिखानी हो या सिलेंड्रिकल चीज़ दिखानी हो तो वहाँ सेंटर लाइन का यूज़ होता है। तो सारे बेसिक आपको पता होने चाहिए। तो यहाँ पर इसी तरह से जो है इसकी जो आपने ये रेक्टेंगल बनाई है इसको भी आप नेमिंग कर सकते हैं। अब जैसे इसको जब नेमिंग करेंगे तो यहाँ पर ये क्या आ जाएगा, जैसे सामने से देखेंगे तो हमें क्या क्या दिखेगा, ये बी डी है और टू फोर है, इस तरह से दिखेगा। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि ये बी डैश हो गया, ये डी डैश हो गया और नीचे जो है ये टू और फोर था सामने, तो यहाँ पर ये टू डैश हो गया, ये फोर डैश हो गया। नेमिंग कोई भी दे सकते हैं, A B C D F G H ऐसे भी कर सकते थे। तो ये हो गया और बीच में जो है थ्री है और वन है, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि ये जो है थ्री डैश हो गया, ये वन डैश हो गया। इसी तरह से जब ऊपर से देखेंगे सी के पीछे ए है तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि ये सी डैश हो गया, ये ए डैश हो गया। इसी तरह से नीचे भी नेमिंग कर सकते हैं, यानी कि फ्रंट व्यू की नेमिंग डैश के साथ होगी स्मॉल लेटर और टॉप व्यू की नेमिंग जो है स्मॉल लेटर्स के साथ हो जाएगी। तो इस तरह से ये जो हमारे पास फ्रंट व्यू बन जाएगा, ये फ्रंट व्यू बन गया और ये बन जाएगा टॉप व्यू। तो ये तो बन गया एक Cylinder के केस में। अब इसी को हम एक कोन के केस में ले लेते हैं। अब जैसे तो Cylinder के केस में लिया, कोन के केस में ले लेते हैं। यहाँ पर हम एक एक्स वाई लाइन लगा लेते हैं, सेकंड जो स्टेटमेंट है यहाँ पर करेंगे और इसको हम इरेज कर लेते हैं और यहाँ पर ले लेते हैं एक कोन, क्योंकि बेस डायमीटर बिल्कुल सेम है और हाइट जो है इसकी एक्सिस की वो हमें दी गई है, ये है पचास एम एम, यानी कि इस अपेक्स से लेकर यहाँ से अगर एक लाइन आप लगाएंगे इस सेंटर तक तो यहाँ तक ये हाइट हमें दी गई है, ये कितनी है फिफ्टी, डायमीटर इसका उतना ही है, वो कितना है हमारे पास ट्वेंटी एम एम। अब टॉप से देखेंगे हमें क्या दिखेगा, वही सर्कल दिखेगा। फ्रंट से देखेंगे जब इसको, ये फ्रंट से जब इसको देखेंगे तो हमें क्या दिखेगा, एक ट्रायंगल दिखेगी। तो यहाँ पर प्रोजेक्शन लेंगे और यहाँ पर जो अपेक्स है यहाँ से प्रोजेक्शन लेंगे वर्टिकल प्लेन पर तो एक ट्रायंगल के रूप में दिखेगा, यानी कि टॉप व्यू सेम बनेगा दोनों केस में क्योंकि डायमीटर सेम है इसका भी। और यहाँ पर जब फ्रंट से देखेंगे तो हमें एक ट्रायंगल दिखेगी इस तरह की, तो यहाँ पर ट्रायंगल दिखेगी और सेम आपको उसी तरह से टॉप व्यू बनाना है। इसके अंदर भी वही करना है, पहले टॉप व्यू बनाना है फिर ये फ्रंट व्यू बनाना है, फिर उसकी प्रोजेक्शन के साथ इसको कितना लेना है ऊपर फिफ्टी एम एम। देखिए इससे छोटा है ये, सिक्सटी एम एम लंबाई थी इस एक्सिस की, इसकी फिफ्टी एम एम है और आपको ये कोन को ड्रॉ कर देना है।
तो इस तरह से इसके अंदर भी जो है आपको नेमिंग कर देनी है। नेमिंग हमने सीख लिया किस तरह से करनी है। ये फ्रंट व्यू बनेगा यहाँ पर, ये टॉप व्यू बनेगा। पहले आपको टॉप व्यू बनाना है, फिर इसकी प्रोजेक्शन लेनी है, इस एक्सिस को 50 mm लेना है और इन कॉर्नर को यहाँ यहाँ जो प्रोजेक्शन आई है इनको मिला देना है, ये फ्रंट व्यू तैयार हो जाएगा। जो भी नेमिंग आपको करनी है यहाँ पर वन टू थ्री फोर या फिर ए बी सी डी कुछ भी, तो उस हिसाब से यहाँ पर आपको नेमिंग कर देनी है। तो ये जो दोनों स्टेटमेंट हैं इस तरह से हम इसको कर सकते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।